In this video, we will discuss the Kailyard School. Kailyard School is a literary movement of Scottish fiction. Kailyard school एक स्कॉटिश लिटरेरी मूवमेंट है। इस मूवमेंट को फर्दर रीड करने से पहले वर्ड केलियार्ड को समझते हैं। केलियार्ड शब्द केल और यार्ड दो वर्ड से मिलकर बना है। केल का मतलब है कैबेज और यार्ड का मतलब है प्लॉट, यानी कि पीस ऑफ लैंड। तो इस तरह से केलियार्ड शब्द का मतलब बनता है एक ऐसा प्लॉट ऑफ लैंड जहाँ पर कैबेज को उगाया जा सकता है या और वेजिटेबल्स को उगाया जा सकता है। इसे यूजुअली किचन गार्डन भी कहा जाता है, यानी कि एक ऐसा गार्डन जो किचन के पास होता है। इस राइटर के ग्रुप्स को केलियर्ड नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये राइटर्स आमतौर पर स्कॉटिश रूरल लाइफ को आइडियलाइज्ड और सेंटिमेंटल ढंग से दर्शाते थे अपने वर्क्स में। केलियर्ड ग्रुप के अधिकतर वर्क्स 1880 से 1914 के बीच पब्लिश हुए। अधिकतर क्रिटिक्स का मानना था कि केलियर्ड ग्रुप के जो राइटर्स थे उन्होंने स्कॉटिश रूरल लाइफ को आइडियलाइज्ड ढंग से दिखाया, जो कि टिपिकली अनचैलेंजिंग और सेंटिमेंटल था। मतलब इन्होंने स्कॉटिश रूरल लाइफ को बहुत ही अनचैलेंजिंग और सेंटिमेंटल ढंग से वर्णित किया और आइडियलाइज्ड ढंग से वर्णित किया। लेकिन ऐसा क्रिटिक्स के द्वारा ऐसा क्रिटिक्स के द्वारा इन ऑथर्स को सिर्फ बदनाम करने के लिए कहा गया क्योंकि ये राइटर्स उस टाइम पर काफ़ी पॉपुलर हो चुके थे। जे एच मिलर ने इस ग्रुप को केलियार्ड स्कूल का नाम एक आर्टिकल में सबसे पहले दिया। ये आर्टिकल जिसमें जे एच मिलर ने इन राइटर्स के ग्रुप को केलियार्ड स्कूल का नाम दिया, ये आर्टिकल न्यू रिव्यू नाम की मैगजीन में 1895 में पब्लिश हुआ था। लेकिन एडिटर विलियम अर्नेस्ट हेनली को बहुत ही ज़्यादा माना गया कि ये नाम एडिटर अर्नेस्ट हेनली ने दिया है इस ग्रुप को, ना कि जे एच मिलर ने। लेकिन वास्तव में यह नाम जे एच मिलर के द्वारा दिया गया था। इस वर्क्स, इस स्कूल से, केलियार्ड स्कूल से जो रिलेटेड ऑथर्स थे वो थे J M Barrie, Ian Maclaren, S R Crockett, Robina F Hardy, George MacDonald, J J Bell और Gabriel Setoun. Works of Kailyard school. Kailyard school से संबंधित राइटर्स को रीड करने के बाद अब हम उन वर्क्स को रीड करते हैं या उन वर्क्स के नाम देखते हैं जो कि इस केलियार्ड स्कूल के लिए एक एग्जाम्पल का काम कर गए या फिर हम कहेंगे काफ़ी फेमस रहे केलियार्ड स्कूल में। James M Barrie, J M Barrie का वर्क ओल्ड लिच आइडल्स जो कि 1888 में पब्लिश हुआ, 1889 में पब्लिश हुआ ए विंडो इन थ्रम्स, 1891 में द लिटिल मिनिस्टर। ये सभी केलियार्ड स्कूल के फेमस वर्क्स थे जिन्होंने कि स्कॉटिश रूरल लाइफ को बहुत ही आइडियलाइज्ड ढंग से दिखाया था। इसके अलावा क्रॉकेट का वर्क द स्टिकिस्ट मिनिस्टर 1893 में पब्लिश हुआ, जिसे कि इस स्कूल के लिए एक अच्छा एग्जाम्पल माना गया।
अगर आप ऐसे ही और वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।